कोनिचिवा मिनासान, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक और न्यू चैप्टर के बारे में, minna no nihongo का grammar का चैप्टर नंबर 44 के बारे में। तो आज के इस चैप्टर नंबर 44 के अंदर कुछ न्यू पैटर्न को जो है हम डिस्कस करने जा रहे हैं। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की वीडियो को।
चलिए तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 44 minna no nihongo का। तो आज के इस चैप्टर के अंदर हम सीखने जा रहे हैं एक और नया पैटर्न। तो सबसे पहला जो इसके अंदर पैटर्न है, पैटर्न नंबर वन, वो है सुगिमास, जिसका मीनिंग अगर देखें तो मीनिंग होता है टू मच, यानी कि काफ़ी ज़्यादा। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे ई एडजेक्टिव में जब हम इसको यूज़ करते हैं सुगिमास को तो ई हम रिमूव कर देते हैं। सिमिलरली ना एडजेक्टिव में जब हम यूज़ करेंगे तो ना रिमूव करेंगे एंड then इसके बाद सुगिमास ऐड करेंगे। और वर्ब मास, वर्ब की जो मास फॉर्म है, मास फॉर्म के साथ इसे सुगिमास को ऐड करते हैं। मतलब मास फॉर्म के साथ ऐड करने का मतलब ये है, लाइक इसको मैं अच्छे समझाऊंगा आपको एग्जाम्पल के एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है। तो सो फर्स्ट एग्जाम्पल इसका, कारेवा किनो ओसाकेओ नोमी सुगिमाशिता। देखो मास फॉर्म जो है इसके अंदर मास फॉर्म रिमूव हो जाती है, ठीक है। आगे के जो वर्ड्स रहेंगे वर्ब्स के वो सेम रहेंगे और उसके पीछे हम मास हटा के सुगिमास ऐड कर देते हैं, ठीक है। सेकंड ग्रुप हो और या फर्स्ट ग्रुप हो या थर्ड ग्रुप हो, तो जैसे नोमीमास आपका, जैसे नोमीमास हो गया वर्ब, तो नोमीमास में मी के बाद मास आता है, मास को रिमूव करा हमने और सुगिमास ऐड कर दिया। सो कारेवा किनो ओसाकेओ नोमी सुगिमाशिता, यानी कि इसके अंदर किसी क्वांटिटी को बताते हैं कि कोई क्वांटिटी उसने काफ़ी ज़्यादा कर दी या काफ़ी ज़्यादा किसी चीज़ को करना, तो टू मच के सेंस में उसको हम यूज़ करते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए, he drank too much alcohol yesterday, कल उसने काफ़ी ज़्यादा पी ली थी, बहुत ज़्यादा पी ली थी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा के सेंस में हम सुगिमास को यूज़ करते हैं। सेकंड इसके बाद एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल कोनो कुत्सुआ ओ की सुगी सुगिमास, यानी कि ये जो शूज़ है ना ये काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं साइज़ में। सो दिस शूज़ या this pair of shoes is too big in size, ठीक है। इसके बाद थर्ड है वो कुछ इस तरीके से, क्योनो शिकेन वा कांतान सुगिमाशिता। कांतान ना एडजेक्टिव था लेकिन हमने ना नहीं लगाया है, कांतान सुगिमाशिता, यानी आज का जो एग्जाम था वो काफ़ी ज़्यादा ईजी था, बहुत ईजी था, ठीक है। इसके बाद फोर्थ है जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो ये, इकुरा सुकी देमो ताबे सुगीरु तो कारादानी वारुई देसु। कितना ही आपको खाना पसंद क्यों ना हो, लेकिन अगर ज़्यादा खाओगे, ताबे सुगिरु का मतलब यही है कि if you eat too much, अगर आप ज़्यादा खाओगे तो कारादानी वारुई देसु, तो वो आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, आपके शरीर के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत? नेक्स्ट चलते हैं इसके बाद वर्ब मास फॉर्म यासुइदेस निकुइदेस। बहुत अच्छा पैटर्न है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है जापानीज़ में। मैं खुद इसे बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ जब जापानीज़ हम जापानीज़ में बात करते हैं कि बहुत ईजी, लाइक जैसे जैसे हम कुछ बोलते हैं ना हिंदी में कि इसे करना काफ़ी आसान है, ये करने में थोड़ा सा मुश्किल है, किसी कॉमिक को उठाएं, ये कॉमिक पढ़ने के लिए बहुत ईजी है। कोई कोई भी न्यूज़पेपर उठाएं कि ये न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए थोड़ा टफ है, थोड़ा डिफ़िकल्ट है। तो ईजी एंड डिफ़िकल्टीज बताने के लिए हम इस पैटर्न को यूज़ करते हैं, यासुई या फिर निकुई। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखें, ओकी कांजीवा योमी यासुई देस। आप सभी को बता दें वो बड़ा कैरेक्टर जो होता है वो हर कोई ईजिली पढ़ सकता है, बट जितना छोटा कैरेक्टर होगा उसको पढ़ना उतना ही मुश्किल होता है। तो सेम चीज़ है कांजी के केस में, कांजी बड़ी होगी आप इजीली पढ़ सकते हो, छोटी होगी तो आप सोचेंगे उसे, देखेंगे कि क्या लिखा हुआ है। So big kanji character is easy to read, ठीक है, योमी यासुई दिस. इसके अंदर भी हम मास रिमूव करते हैं एंड यासुई एंड निकुई ऐड करते हैं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना खासा। इसके बाद है सेकंड इसका एग्जाम्पल, गाइकोकुवा बेंक्योनी कुइदिस। फॉरेन की बात करें तो स्टडी के मामले में फॉरेन जो है वहाँ पर पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। तो study in abroad is difficult, ठीक है। इसके बाद थर्ड जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस तरीके से, आमेनो ही वा शोकुबुत्सु वा सोदाची यासुई दिस, यानी कि plants grow easily in the rainy days. जब बरसात होती है, बारिश के दिनों में आप देखेंगे जो पौधे होते हैं वो ईजिली ग्रो करते हैं, यानी कि जहाँ पर जो ज़मीन बंजर भी होती है वहाँ पर भी पौधे उग जाते हैं, छोटे छोटे पेड़ पौधे, राइट। तो यही मैंने बताया कि बहुत ईजिली वहाँ पर जो है पौधे उग जाते हैं। अब देखो स्टार्टिंग में जो मैंने दो सेंटेंस बताए हैं, फर्स्ट और सेकंड, ये दोनों सेंटेंस स्पेशली इस पैटर्न के अंदर तीन कैटेगरी बताई, डिवाइड की गई है। पहली कैटेगरी वो है जिसके अंदर आप कोई चीज़ लाइक आप किसी चीज़ को करें, लाइक एज अ, जैसे इस फर्स्ट और सेकंड एग्जांपल में आप देखेंगे इस दोनों के अंदर ना मैं अ, ऐसी चीज़ हो रही है जो या तो मैं उसे हैंडल कर रहा हूँ या फिर मैं उस चीज़ को कर रहा हूँ। जैसे big kanji is easy to read, तो रीड करना वाला काम जो है वो मैं कर रहा हूँ, या तो मैं किसी चीज़ को हैंडल करूँगा या फिर मैं किसी किसी चीज़ को कर रहा हूँ। तो इन दैट केस इस टाइप के सेंटेंस बनते हैं जैसा मैंने फर्स्ट और सेकंड में बनाया, ठीक है। गाइकोकुवा बैंक्योनी कुई this, study in abroad is difficult, तो इसमें भी करने का सेंस है। लेकिन इसके अलावा जो थर्ड एंड फोर्थ आपके एग्जाम्पल दे रखे हैं बुक के अंदर, उसके अंदर अपार्ट फ्रॉम दिस जो अदर सेंटेंसेस है उसको ऐड कर रखा है। तो पहला जो दूसरे का जो पहला यूजेस है जो बताया गया है बुक के अंदर वो यही है कि उनमें वो सेंटेंसेस हम यूज़ करेंगे यासुई और निकुई में ऐड करके, जिन सेंटेंसेस को हम या तो खुद करते हैं या फिर जिसको हम किसी चीज, किसी तरीके से हैंडल करते हैं, जिस सेंटेंस में हम किसी चीज़ को हैंडल करने का काम कर रहे हैं। लाइक उदाहरण के लिए मैं कहूँ, एक एग्जांपल दूँ हैंडल केस में, एक गाड़ी का ले लें हम एग्जांपल कि ये गाड़ी जो है वो चलाने में काफ़ी ईजी है, यानी कि एक कुरुमा जो है वो यूज़ करने में काफ़ी ईजी है, ठीक है। तो इस तरीके के सेंटेंसेस जो है, अब कुरुमा पे जो है वो आ, हमारा एक तरीके से हम कह सकते हैं उसको हैंडल कर रहे हैं, हम उसको एक तरीके कंट्रोल कर रहे हैं, राइट। तो इस टाइप के सेंटेंसेस जो है फर्स्ट पॉइंट में बता रखे हैं। एंड इसके अलावा जो अदर सेंटेंसेस इसके अंदर हम आ, कोई आ, करने का सेंस नहीं होगा हमारी तरफ से, या फिर कोई लाइक किसी चीज़ को हैंडल करने का सेंस नहीं होगा, तो वो इस टाइप के सेंटेंसेस। जैसे कि यहाँ पर हम एक सिंपली जनरली बात कह रहे हैं कि बरसात के दिनों में पौधे अपने आप ग्रो होते हैं। अब यहाँ पर हमारा कुछ भी रोल नहीं है, हम कुछ कर नहीं रहे हैं, हम किसी चीज़ को हैंडल नहीं कर रहे हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको क्योंकि किताब के अंदर आपको इसे कैटेगराइज कर रखा है फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, तीन पार्ट्स में, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। वरना देखा जाए नियासुई और निकुई जो है वो आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर भी आप सेंटेंस बोल रहे हैं कि इसको करने में बहुत ईजी है या फिर ये इसको करना काफ़ी ईजी है या काफ़ी डिफिकल्ट है, जहाँ पर भी आपको ये सेंटेंस लगते हैं वहाँ पर आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फोर्थ इसके बाद देखते हैं, फोर्थ कुछ इस तरीके से, शिरोई कुत्सुवा योगोरे यासुइदिस, जो वाइट शूज़ होते हैं बहुत ही जल्दी गंदे हो जाते हैं, राइट। तो white shoes gets dirty easily, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट जो है इसके एग्जाम्पल देखते हैं, मेगाने ओ काकेरु तो जी ओ मियासुकु नारिमास। अब यहाँ पर हमने थर्ड जो इसका पॉइंट है, आई I mean mean, दूसरे का जो हमने दूसरा पैटर्न सीखा है उसका जो तीसरा यूज़ है वो ये है कुनारिमास, यानी कि यासुई या फिर निकुई, इसको हम नारिमास में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, सेंटेंस को बना सकते हैं। जैसे मेगाने ओ काकेरु तो अगर आप चश्मा पहनो तो जियो मियासुकु नारिमास, तो आप इजीली वर्ड्स को देख पाएंगे, कंडीशन चेंज हो जाएगी, ठीक है। कंडीशन क्या चेंज हो जाएगी, अगर आप चश्मा पहनोगे तो आप आप इजीली उस वर्ड को पढ़ पाओगे, ये कंडीशन चेंज हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट सिक्स देखें, कोनो होन ओ योमिनी कुकुते मुजुकाशी देस। अब समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा था, जो सेकंड यूज हम सीख रहे हैं उसका ये तीसरा यूज है, तीसरा थर्ड यूज है। थर्ड यूज में बताया गया है कि हम कैसे यासुई को और निकुई को कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं नारीमस वाले सेंस में, या नारीमस वाले सेंस के अलावा भी हम आ, कुत्ते वाले सेंस में भी इसे ऐड कर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो कुत्ते वाले सेंस में हम इस तरीके से यूज़ करेंगे जैसे मैंने यहाँ बताया, कोनो होन व योमिनी योमिनी कुकुते मुजुकाशी देस, यानी कि इसका मीनिंग देखें तो this book won't read easily so it is difficult, इस किताब को पढ़ना आसान नहीं है तो इसलिए ये थोड़ा मुश्किल है, मुजुकाशी देस, ठीक है। अब यहाँ पर हमने यासुकु नारीमास और आ, क्या नाम है आपका निकुई, सो निकुई को हमने यहाँ पे ई हटा के कुकुते कर दिया यहाँ पे। तो कहने का सेंस ये है कि यासुई और निकुई इसको आप ज़रूरी नहीं कि सिर्फ आप इस पैटर्न में यूज़ कर सकते हैं, इसे नारीमास में भी यूज़ कर सकते हैं, इसे ते फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप इसे किस तरीके से इन सेंटेंसेस को यूज़ कर रहे हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत है?
नहीं है? चलिए आगे चलते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पैटर्न है जो कि है थर्ड पैटर्न, वो है ई एडजेक्टिव, ना एडजेक्टिव, Noun नी। ई एडजेक्टिव जो है इसमें हम आगे बढ़ेंगे बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम देखें कि इसके साथ हम लगाएंगे शिमास, ठीक है। और शिमस जब हम ऐड करते हैं तो ई एडजेक्टिव में ई हट जाता है, ई का कू हो जाएगा, तब शिमस लगेगा। ना एडजेक्टिव में ना हट जाएगा, इसके साथ नी लगेगा, तब शिमस ऐड होगा, एंड Noun के साथ नी लग के शिमस ऐड होगा। तो ये सेंटेंस बिल्कुल सिमिलर है। आज से कई चैप्टर पहले हमने एक चैप्टर, एक पैटर्न पढ़ा था जिसके अंदर हम क्या कर रहे थे, एक कंडीशन जो है ऑटोमेटिकली चेंज हो रही थी दूसरे कंडीशन में, ठीक है। जैसे you many नारीमास पढ़ा था ना, ये चीज़ फेमस हो जाएगी, you many नारीमास। या फिर कोई अगर हम लेके कोई हम एक ई एडजेक्टिव का लें तो मुजुकाशी कुनारीमास, ये थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। कंडीशन चेंज हो रही थी अपने आप ही। लेकिन ये वाला पैटर्न जो है, है तो सेम ही, इसमें भी कंडीशन चेंज हो, होगी, लेकिन पहले वाले जो हमने सेंटेंस पैटर्न पहले सीखे थे ई एडजेक्टिव से नारीमस बनाने, नारीमस वा, वाले सेंटेंस में, उसमें हम क्या कर रहे थे, उसमें चीज़ अपनी कंडीशन अपने आप चेंज हो रही थी, ऑटोमेटिक चेंज हो रही थी। जैसे कि आ, मैंने उदाहरण दिया कि ये फेमस हो जाएगा you many नारीमास, या फिर मुजुकाशी को नारीमास, ये थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो होगा ना, यहाँ पर भी चेंज होगी सिचुएशन, लेकिन इस सिचुएशन को, इस कंडीशन को जो चेंज है वो हम खुद करते हैं, करने वाले चेंज हम खुद ही हैं या कोई और पर्सन जो किसी चीज़ को चेंज करेगा। तो जैसे कि उदाहरण के लिए मैं आपको इसमें एग्जाम्पल देना चाहूँगा, गाको किरेई निशिमास, we will clear our school या we will clean our school, हम अपने स्कूल को साफ करेंगे या स्कूल की सफाई करेंगे, ठीक है। अब वहाँ पे यहाँ पर हम ये नहीं लिख सकते कि गाको वा किरेई नी नारीमास, अपने आप तो नहीं होगा ना, इसको करना पड़ेगा, तो गाको किरेई नी शिमास, बिल्कुल सेम है वही वाला नी नारीमास या फिर कुनारीमास वाला, मुजुकाशी कुनारीमास, ठीक है। तो वहाँ पर चीज़ ऑटोमेटिकली हो रही थी, यहाँ पर चीज़ ऑटोमेटिकली नहीं हो रही, यहाँ पर चीज़ कर रहे हैं। तो जो कर रहा है, जो उस चीज़ को करा रहा है, इसलिए यहाँ पर शिमस ऐड हुआ है। पैटर्न लगभग सेम है, ठीक है। तो इसका सेकंड एग्जांपल देखें तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। कामियो मिजुकाकू निशिमास, कामी जो है यानी कि बाल जो है वो मैं शॉर्ट रखूंगा, ठीक है। तो ये भी कंडीशन है, अभी लॉन्ग है फिर वो बाद में शॉर्ट रखेगा, I will keep short hair. इसके बाद थर्ड है जो कि है रिंगो ओ जूसुनी शिमास, यानी कि रिंगो यानी कि एप्पल जो है उसको, उसका जूस जो है वो बनाऊंगा, अगर मैं कहूँ अपने केस में। सो इस केस में भी क्या हो रहा है, एप्पल से जूस बनाया जा रहा है, ठीक है। और ये बनाने का काम मैं कर रहा हूँ, इसलिए मैंने कहा रिंगो जूस नी शिमास। यानी कि कुल मिला के आप कोई भी काम ऐसा करें जिससे एक कंडीशन से दूसरी कंडीशन चेंज हो रही है, तो नी शिमास वहाँ पर आप ऐड करेंगे। और ये भी ध्यान रखें ई एडजेक्टिव, ना एडजेक्टिव और Noun के केस में ओनली।
ठीक है। कभी आप कोई एडजेक्टिव यूज़ कर रहे हैं ई ना या फिर Noun, इनको आप कंडीशन चेंज करने वाले सेंटेंस में बना रहे हैं तो नी शिमस ही वहाँ पर आएगा। समझ में आ गई चीज़। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट, फोर्थ इसका यूज़ है Noun ni shimasu। अब इसके अंदर ये Noun ni shimasu जो है ना वो सिलेक्शन और डिसीजन के लिए है, यानी कि जब हमारे पास सिलेक्शन के ऑप्शन होते हैं तो इन that case भी हम शिमस शिमस यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं वो देखते हैं। जैसे पहला है नोमिमोनो वा कोही नि शिमस का कोचा नि शिमस का, मतलब ड्रिंक में आप क्या लेना चाहोगे, कॉफ़ी या फिर टी। जब आप किसी को ऑप्शन भी रखते हैं ना कि ये लोगे शात्सु शात्सु नि शिमास का या फिर पेंतो नि शिमास का, ठीक है, पेंसुर नि शिमास का या फिर पेन नि शिमास का, कबान नि शिमास का, साइफु नि शिमास का। सो इन that case हम ऑप्शन रखते हैं, उसमें से जब हम चाहते हैं सामने वाले को सिलेक्शन करें, सिलेक्ट करें, तो हम इस तरीके पैटर्न भी यूज़ करते हैं, यानी कि Noun ni shimasu, shimasu भी यूज़ करते हैं इन that case. Second है इसका एग्जाम्पल रियोको वा राइशु नि शिमास। ये एक तरीके का डिसीजन हो गया, पहले में सिलेक्शन और दूसरे में डिसीजन। और ये वाला पैटर्न भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है स्पेशली कंपनीज वगैरह में। So I will travel next week, ये मेरा डिसीजन हो गया कि मैं नेक्स्ट वीक जो है मैं ट्रैवल करूँगा, या फिर मैं कहूँ नेक्स्ट वीक जो है हम इस इस टॉपिक पर मीटिंग करेंगे। कोनो वदाई नहीं खांचते खाएगी वा राइशु नि शिमास, ये करेक्ट वे है, यानी कि इस टॉपिक के बारे में मीटिंग जो है वो नेक्स्ट वीक होगी, तो ये डिसीजन हो गया फाइनली। इस तरीके के सेंटेंसेस बनते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है आप अपना फिफ्थ पैटर्न जो कि है ई एडजेक्टिव कु ना एडजेक्टिव ना। तो इसके अंदर भी जहाँ तक मुझे लगता है ई और ना को हम रिमूव करेंगे, वर्ब यहाँ पर ऐड कर रहे हैं, और ये एक तरीके एडवर्ब की तरह काम करता है यहाँ पर। तो जैसे मैंने आपको बताया था ई एडजेक्टिव का ई रिमूव होके कु लगेगा, ना एडजेक्टिव का ना रिमूव होके नी लगेगा, then उसके बाद वर्ब। कभी भी कोई भी एडजेक्टिव जब हम ई एडजेक्टिव या ना एडजेक्टिव यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और उसके बाद कोई हम वर्ब बना रहे हैं, तो ध्यान रखना ऐसे में एडजेक्टिव और वर्ब मिल करके एडवर्ब बन जाते हैं, क्योंकि आप खुद देखिए आगे क्या यूज़ हो रहा है एडजेक्टिव, पीछे क्या यूज़ हो रहा है वर्ब, तो एडजेक्टिव का एड और पीछे वर्ब का वर्ब पूरा एडवर्ब, यानी कि हिंदी बोले तो क्रिया विशेषण, जो किसी शब्द की लाइक क्रिया विशेषण उसे बोलते हैं जो किसी चीज़ की विशेषता को, क्रिया की विशेषता को बताते हैं, राइट। उदाहरण से आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे, जैसे कि कांजियो तदाशिकु काइते कुदासाई, समझ में आ रही है, ये एडजेक्टिव होगी। तदाशी का मतलब क्या होता है करेक्ट, ई हटा के कु ऐड करा यहाँ पे और वर्ब आ गया काइते कुदासाई, यानी कि कांजी को सही तरीके से लिखी है, please write the kanji correctly, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है फुकुओ किरेइनी सेंताकु शिमाशो, किरेइनी यानी कि साफ सफाई से, ये आपका नया एडजेक्टिव होगा किरेइनी Shimashou. Let's wash the clothes clearly.
So आज की इस वीडियो में मेरी तरफ से सिर्फ इतना ही था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी फर्दर क्वायरीज़ हैं, कोई भी क्वेश्चंस हैं, कुछ पूछना है तो आप फील फ्री नीचे देखिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे जाकर के मुझे डायरेक्टली मैसेज करके वहाँ पे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसी तरीके के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, इसी तरीके के कुछ इंटरेस्टिंग चैप्टर के साथ। तब तक के लिए keep practicing, keep smiling, take care and bye bye.